हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Unacademy के let's crack NEET PG platform पे। आज मैं आपके सामने toxicology के अंदर ही डिटेल्ड में मैं इंट्रोडक्टरी पार्ट करवा रहा हूँ मैं। तो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा अपने बारे में, थोड़ा Unacademy के बारे में बताया तो मेरा नाम है Dr. Ambuj Mittal और मैं West Bengal University of Health Science का एलुमनाई रह चुका हूँ। अपने पास आउट होने के बाद से मैं टीचिंग लाइन से जुड़ गया था और मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनकी मंजिल तक पहुँचाया है। जैसे मैंने आपको बताया, toxicology टॉपिक मैं करवा रहा हूँ आपको डिटेल में एकदम। तो पिछली जो रिकॉर्डिंग मैंने दी थी, उन रिकॉर्डिंग के अंदर मैंने जो है डेफिनेशन करवाई थी। दूसरी रिकॉर्डिंग के अंदर मैंने जो है जो एग्जामिनेशंस थे कि किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें क्या क्या फाइंडिंग देखने को मिलती है, वो सब मैंने करवाया था और इसके अंदर मैं उसी का ही कंटिन्यूशन में करवाऊंगा। थोड़ा Unacademy के बारे में बताया तो Unacademy भारत के टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे आपको neet pg की प्रिपरेशन कराएंगे, आपको neet pg के लिए मेंटर करेंगे। यहाँ पे अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग एजुकेटर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ये एजुकेटर्स अपने सब्जेक्ट्स में एकदम टॉप हैं। ये एजुकेटर्स आपकी स्पेशल क्लासेस भी लेते हैं। ये स्पेशल क्लासेस का फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं। इन लाइव क्लासेस के थ्रू आप घर बैठे कंफर्टेबली आप जो है क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। और अगर कोई एजुकेटर्स आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है जिसके चार ऑप्शन होते हैं या पांच ऑप्शन होते हैं, तो आप अपने ही मोबाइल स्क्रीन पे या लैपटॉप के थ्रू आप उसको जो है ऑप्शन चूज कर सकते हैं। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, चलिए बताता हूँ Unacademy प्लेटफॉर्म पे। यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट की सुविधा मिलती है। इन मॉक टेस्ट के थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन का इवेल्युएशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स मिलते हैं। ये अगर मैं एग्जांपल्स के तौर पे अगर मैं इंटर्न्स की बात करूँ तो इंटर्न्स का डेली अलग अलग ड्यूटी आवर्स रहते हैं, तो ऐसे में वो डेली ऑफलाइन क्लासेस के लिए अपना टाइम वेस्ट उनको बिना वो बिना टाइम वेस्ट करे वो अपने घर पे जब भी वो रिलैक्स हों, जब भी वो फ्री हों, वो हमसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज प्रेफरेंस मिलती है, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, मलयालम, तमिल और भी बहुत सारे लैंग्वेजेस में यहाँ पे आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए क्विजेस भी दिया गया है। इन क्विजेस के थ्रू आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं। Unacademy प्लेटफॉर्म पे जैसे मैंने आपको बताया, एजुकेटर्स आपकी लाइव क्लासेस लेते हैं। इन लाइव क्लासेस का फ़ायदा ये है कि आप अपने घर पे बैठ के एजुकेटर के साथ चैट कर सकते हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप वहीं पे डाउट क्लियर कर सकते हैं अपने। यहाँ पे यहाँ पे आपको इंटरेक्टिव पोल्स भी मिलते हैं। इन पोल्स की सुविधा ये है, इन इन पोल्स का फ़ायदा ये है कि जो है अगर आप घर पे ही बैठे हैं और लाइव क्लासेस चल रही है और एजुकेटर्स आपकी से कोई सवाल पूछता है तो आप अपने घर पे बैठे बैठे आप अपने ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। यहाँ अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में भी रहते हैं तो भी आपको घबराने की कोई बात नहीं है, आपको बस इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और आप हमसे जुड़ेंगे। सो ये हुआ लर्न एनी टाइम एनीवेयर।
आपको बस करना ये है, आपको अपने स्मार्टफोन में Unacademy Learning App को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सब्सक्रिप्शन लेना है। सब्सक्रिप्शन के लिए भी आपको डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे one month, three month, six month, twelve month, twenty four months. अगर मैं इनके चार्जेस की बात करूं तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे L I V E D R A M, अगर आप मेरा एक कोड यूज़ करेंगे तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अगर मैं वन मंथ सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूं तो मेरा कोड यूज़ करने के बाद ये आपको पड़ेगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। थ्री मंथ्स के सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूँ तो ये आपको पड़ेगा इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी का। अगर मैं सिक्स मंथ की बात करूँ तो ये आपको पड़ेगा एटीन थाउजेंड का। ट्वेल्व मंथ्स की बात करूँ तो ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। ऐसे अगर मैं ट्वेंटी फोर मंथ्स की बात करूँ तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे L I V E D R M, अगर आप मेरा एक कोड यूज़ करेंगे तो आपको जो है ये पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का। तो जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ट्वेंटी फोर मंथ्स का मतलब ये हो गया कि आपको सिर्फ ट्वेल्व मंथ्स प्लस वन मंथ का ही सब्सक्रिप्शन चार्जेस में आपको ट्वेल्व मंथ ट्वेंटी फोर मंथ्स का आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं वन मंथ का जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस है वो है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ट्वेल्व मंथ का जो सब्सक्रिप्शन चार्ज है वो है ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो अगर आप ये टू मंथ्स का लेते हैं तो आपको थर्टीन मंथ्स के पैक में ही आपको दो साल का बेनिफिट आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज की जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं इसके अंदर मैं आपको जो एग्जामिनेशन जो रह गए थे, जैसे कि genito urinary system, dermal examination, ear examination, इन सब के अंदर क्या-क्या फाइंडिंग्स मिलेंगी हमें, पॉइजन्स अगर कोई कंज्यूम करता है तो हमें क्या-क्या पॉइजन की फाइंडिंग देखने को मिलेगी, उन सब के बारे में बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जैसे मैं हमेशा आपको कहता हूं कि अपने अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी लेके आया करिए, हमेशा कॉन्फिडेंस रहा करिए कि yes I can crack it, I can crack NEET PG. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा मैं बता देता हूँ कि पिछली वीडियो के अंदर मैंने सी एन एस की फाइंडिंग मैंने बता दी थी, मैंने सी वी एस की फाइंडिंग बताई थी, मैंने रेस्पिरेटरी सिस्टम की फाइंडिंग बताई थी, मैंने मैंने जो है जे I T की मैंने फाइंडिंग बताई थी। अभी जो नेक्स्ट बताने जा रहा हूँ मैं वो जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम के बारे में आपको बताऊंगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा पॉइजन कंज्यूम करने पे यूरिन का कलर क्या-क्या हो सकता है। तो ग्रीन कलर की यूरिन किस कलर, किस पॉइजनिंग में देखने को मिलेगी? फिनॉल और क्रिसॉल के अंदर। ऑरेंज कलर का यूरिन हमें किसके अंदर, किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगी? रिफेम्पिसिन, फिनोथाइजाइड और सेंटोनिन। येलो कलर किस केस में देखने को मिलेगा? डाइनाइट्रोफिनॉल, आर्साइन, और येलो कलर की हमें देखने को मिलेगी डाइनाइट्रोफिनॉल और आर्सेनिक के अंदर। पिंक कलर हमें किस के किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा? एनिलीन, इओसिन और मरकरी, इन तीन पॉइजनिंग के अंदर हमें पिंक कलर की यूरिन देखने को मिलेगी। पर्पल कलर देखने को मिलेगा पॉरफायरिन के अंदर। <coughs> Black, brown to black colour हमें देखने को मिलेगा थाइमोल के अंदर, नेप्थलीन के अंदर। रेड कलर हमें देखने को मिलेगा फिनॉल, फिनॉल फेनेथलीन के अंदर और मिफेंसिन के अंदर। ब्लू कलर हमें देखने को मिलेगा मिथाइल, मिथाइलिन ब्लू के अंदर हमें जो है ब्लू कलर की यूरिन देखने को मिलेगा। ऐसे ही जेनिटो यूरिनरी सिस्टम के अंदर और भी हमें फाइंडिंग की अगर मैं बात करूं तो किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें एल्बुमिनुरिया देखने को मिलेगा? आर्सेनिक, मरकरी, क्रोमेट, फिनॉल और थैलियम, इन सब के अंदर हमें एल्ब्यूनी, एल्ब्यूमिनूरिया देखने को मिलेगा। किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें हीमोग्लोबिनूरिया देखने को मिलेगा? Acetic acid, arsine, copper, nitrate और स्नेक बाइट, इन सब के अंदर हमें हीमोग्लोबिनूरिया देखने को मिलेगा। किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें हिमेचूरिया देखने को मिलेगा? एलोप्यूरिनॉल के अंदर देखने को मिलेगा हमें, आर्सेनिक के अंदर देखने को मिलेगा हमें, मरकरी के अंदर देखने को मिलेगा हमें और फिनॉल के अंदर हमें देखने को मिलेगा। ऐसे ही ग्लाइकोसूरिया किस पॉइजनिंग्स के अंदर देखने को मिलेगा हमें? मॉर्फिन पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा और एनेस्थेटिक एजेंट्स के अंदर भी हमें ग्लाइसो, ग्लाइकोसूरिया हमें देखने को मिलता है। ऐसे अगर मैं और फाइंडिंग्स की बात करूं तो कौन से पॉइजन जो है पोरफायरिनूरिया देखने को मिलेगा हमें? Lead, mercury, benzene, carbon tetrachloride, इन सब के अंदर हमें पोरफायरिनूरिया देखने को मिलेगा। ओलिगुरिया हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? Arsenic, phenol, chromate, carbon tetrachloride. ऐसे ही किस केस के अंदर हमें पॉलीयूरिया देखने को मिलेगा? अल्कोहल, मरकरी, नाइट्रेट, बिस्मथ और डिजिटैलिस, इन सब के अंदर हमें पॉलीयूरिया देखने को मिलेगा। किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें डिसयूरिया देखने को मिलेगा? आर्सेनिक, एंटीकोलिनर्जिक्स और मशरूम, इस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें डिसयूरिया देखने को मिलेगा। तो दोस्तों हमने जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम के अंदर हमने देखा कि किस किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें क्या क्या फाइंडिंग्स देखने को मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम के अंदर। इसके अंदर पहला देखते हैं कि किस पॉइजनिंग के अंदर हमें मायोपैथी देखने को मिलेगा, वो है सी स्नेक पॉइजनिंग के अंदर हमें देखने को मिलेगा, पेंटाजोसिन के अंदर देखने को मिलेगा।
मीपेरिडीन के अंदर देखने को मिलेगा, हीरोइन के अंदर देखने को मिलेगा, अल्कोहल और आयोडाइड, इन सब पॉइजनिंग्स के अंदर हमें मायोपैथी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं कि किसके अंदर माइल्जिया देखने को मिलेगा। Copper poisoning, arsenic poisoning, lead poisoning, sea snake poisoning, इन सब पॉइजनिंग्स के अंदर हमें माइल्जिया कंडीशन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, रेब्डोमायोलाइसिस किसके अंदर देखने को मिलेगा? बी स्टिंग्स के अंदर देखने को मिलता है, बार्बिट्यूरेट्स के अंदर देखने को मिलता है, कोकेन के अंदर देखने को मिलता है, हीरोइन के अंदर देखने को मिलता है, पैराक्वाइट के अंदर देखने को मिलता है और स्नेक बाइट के अंदर हमें रेब्डोमायोलाइसिस देखने को मिलता है। फेसिकुलेशन की अगर बात करें तो किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें फेसिकुलेशन देखने को मिलता है? वो है लेड, वो है लेड, ऑर्गेनोफॉस्फेट, स्ट्रिक्निन, मरकरी और स्कॉर्पियन बाइट, इन सब के अंदर हमें फेसिकुलेशन देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट आते हैं, किस पॉइजनिंग्स के अंदर हमें स्मूथ मसल्स का डिप्रेशन या फिर स्मूथ मसल का स्टिमुलेशन देखने को मिलता है। डिप्रेसेंट हमें देखने को मिल, मिलता है हमें बार्बिट्यूरेट्स के अंदर, नाइट्रेट्स के अंदर और पेपावेरिन पॉइजनिंग्स के अंदर हमें देखने को मिलता है। स्टिमुलेंट्स हमें किस किस पॉइजनिंग्स के अंदर देखने को मिलता है? बेरियम सॉल्ट्स के अंदर हमें स्टिमुलेंट देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहीं पे मैंने मस्कुलो स्केलेटल सिस्टम टॉपिक खत्म किया। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग ब्लड मैनिफेस्टेशन के अंदर कि कौन सी पॉइजनिंग के अंदर हमें एनीमिया कंडीशन देखने को मिलेगा, क्रोनिक अल्कोहल के अंदर देखने को मिलेगा, आर्सेनिक पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा, लेड पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा और ओपियम के अंदर हमें एनीमिया जैसी कंडीशन हमें देखने को मिलेगी। पॉइजनिंग प्रोड्यूसिंग ब्लड डिस्क्रेशिया, इसके अंदर aniline, benzene, cadmium, lead, naphthalene, zinc, iron, acetic acid, इन सब के अंदर हमें ब्लड डिस्क्रेसिया देखने को मिलेगा। ल्यूकोपीनिया किसके अंदर देखने को मिलेगा हमें? Aniline, arsenic, antimony, lead, chloramphenicol, sulphonamide, promazine, इन सब के अंदर हमें ल्यूकोपीनिया जैसी कंडीशन देखने को मिलेगी। किस पॉइजनिंग के अंदर हमें ल्यूकोसाइटोसिस देखने को मिलेगा? Snake poisoning, pilocarpine, titanium tetrachloride और थैलियम, इन सब के अंदर हमें ल्यूकोसाइट कंडीशन देखने को मिलेगी। कौन सी पॉइजनिंग के अंदर हमें पेनसाइटोपिनिया देखने को मिलेगा? क्लोरोफिनेकॉल, सल्फोनामाइड्स, एरिथ्रोमाइसिन, इन सब के अंदर हमें पेनसाइटोपिनिया देखने को मिलेगा। किस पॉइजनिंग के अंदर हमें थ्रोम्बोसाइटोपिनिया देखने को मिलेगा? प्रोमाजीन, सल्फोनामाइड्स और क्लोरामफेनिकॉल, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें थ्रोम्बोसाइटोपिनिया देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं कि पॉलीसाइथीमिया किस कंडीशन में देखने को मिलेगा। आर्सेनिक पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड के अंदर देखने को मिलेगा, एनिलिन के अंदर और कोबाल्ट के अंदर। इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें पॉलीसाइथीमिया कंडीशन देखने को मिलेगा। किस पॉइजनिंग के अंदर हमें बेसोफिलिक स्टिपलिंग, यानी कि अगर शॉर्ट में कहूँ तो स्टिपलिंग देखने को मिलेगा, लेड, एंटीमनी, बिस्मथ और बार्बिट्यूरेट्स, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें बेसोफिलिक स्टिपलिंग देखने को मिलेगा। किस पॉइजनिंग के अंदर हमें दोस्तों बोन मैरो डिप्रेशन देखने को मिलेगा? बेरिलियम, कैडमियम, फ्लोराइड, फास्फोरस और सेलेनियम, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें बोन मैरो का डिप्रेशन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं कि किस पॉइजनिंग के अंदर हमें हीमोलाइसिस देखने को मिलेगा। Sea snake, arsine, castor, copper sulphate, nitrofurantoin और लेड, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें हीमोलाइसिस कंडीशन देखने को मिलेगा। सल्फ हीमोग्लोबिनीमिया किस कंडीशन में देखने को मिलेगा हमें? पॉइजन्स प्रोड्यूसिंग मिथ हीमोग्लोबिन और एनिलिन डेरिवेटिव, इन सब पॉइजन्स के अंदर हमें सल्फ हीमो हीमोग्लोबिनूरिया हीम ग्लोब ही सल्फ हीमोग्लोबिनीमिया कंडीशन देखने को मिलेगा। किस पॉइजन्स के अंदर हमें मेथ हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन देखने को मिलेगा? Aniline, nitrobenzene, nitrite, methyl methylene blue, toluidine और कॉपर, इन सब के अंदर हमें मेथ हीमोग्लोबिन फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ब्लड मैनिफेस्टेशन खत्म किया। अब नेक्स्ट हम देखते हैं डर्मल मैनिफेस्टेशन। तो डर्मल मैनिफेस्टेशन के अंदर हम देखेंगे, ये थोड़ा सा लंबी स्लाइड्स है दोस्तों, तो पेशेंस रखिएगा अपने अंदर। जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं डिटेल में एक एक चीज करके बताऊं ताकि सेकंड ईयर से लेके जिसको डीप में नॉलेज चाहिए हर किसी की मदद हो सके। तो अगर मैं कलर की बात करूं तो अगर मैं स्किन कलर की बात करूं तो कार्बन मोनोऑक्साइड के अंदर चेरी रेड कलर आता है, ये क्रॉस कर देता हूं मैं, और इसमें ये आता है। और साइनाइड के अंदर हमें पिंक कलर देखने को मिलता है। साइनोसिस के अंदर, साइनोसिस के अंदर जैसे ऑर्गेनोफॉस्फेट और स्ट्रिक्निन, इन सब की जो कलर है वो मैंने आपको बताया। ड्राई हॉट किस के अंदर देखने को मिलेगा? धतूरा पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा। स्वेटिंग या फिर मॉइस्ट स्किन किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा हमें? ऑर्गेनोफॉस्फेट, आर्सेनिक, ओपियम और पिलोकार्पिन, इन सब के अंदर स्किन की जो मैनिफेस्टेशन होगी उसके अंदर हमें स्वेटिंग या फिर मॉइस्ट स्किन देखने को मिलेगा। फ्लशिंग किसके अंदर देखने को मिलेगा हमें? अल्कोहल, आर्सेनिक, साइनाइड और धतूरा, इन सब के अंदर हमें फ्लशिंग ऑफ स्किन देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं ब्लिस्टर या फिर बुले फॉर्मेशन किसके अंदर हमें देखने को मिलेगा? Barbiturates, carbon monoxide, viper snake bite, marking nut juice और मिथाक्विनोन, इसके अंदर हमें ब्लिस्टर फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ हमें ब्लिस्टर फॉर्मेशन किस किस कंडीशन में और देखने को मिलेगा? Meprobamate, tricyclic antidepressant, mustard, calotropis और प्लम्बेगो, इन सब पॉइजनिंग्स के अंदर भी हमें ब्लिस्टरिंग, ब्लिस्टर या फिर बुल्ले फॉर्मेशन देखने को मिल सकता है। पेटेकियल, प्यूपुरा या फिर हेमरेजिक लिसन, इन ये कंडीशन किस केस में देखने को मिलेगा हमें? फॉस्फोरस, आर्सेनिक, बेंजीन, डाइक्यूमेरोल और हिपेरिन, इन सब के अंदर हमें पेटेकियल फॉर्मेशन या फिर प्यूपुरा या फिर हेमरेजिक लेसन देखने को मिलेगा। डर्मेटाइटिस कंडीशन किस केस के अंदर देखने को मिलेगा हमें? आर्सेनिक पॉइजनिंग के अंदर। स्किन की लिसन हमें किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा? एक्ने फॉर्मेशन होगा ब्रोमाइड और थेलियम। पिगमेंटेशन हमें देखने को मिलेगा आर्सेनिक पॉइजनिंग के अंदर। एरिथेमा हमें देखने को मिलेगा आयोडाइड पॉइजनिंग के अंदर। पेप्यूल्स हमें देखने को मिलेगा एंटीमनी डस्ट के अंदर। पस्ट्यूल हमें देखने को मिलेगा क्रोटन ऑयल के अंदर। और रैश हमें देखने को मिलेगा थैलियम और मरकरी पॉइजनिंग के अंदर। ऐसे ही हेयर लॉस या फिर एलोपेशिया जिसको बोलते हैं वो किस कंडीशन में देखने को मिलेगा हमें? थैलियम और आर्सेनिक के अंदर। प्रोराइटिस हमें किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? एर्गोट और क्लोरोक्वीन पॉइजनिंग के अंदर हमें देखने को मिलेगा। एक्सफोलिएशन हमें किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? आर्सेनिक और क्लोरोक्वीन। तो दोस्तों डर्मल मैनिफेस्टेशन के अंदर और कंडीशन की बात करते हैं। हिर्सुटिज्म किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? बार्बिट्यूरेट्स पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा। कोरोजन किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा? एल्कली और एसिड दोनों के अंदर ही हमें कोरोजन देखने को मिलता है। Chromic acid, iodine, mercuric chloride और फिनॉल, इन सब कंडीशन के अंदर भी हमें कोरोजन देखने को मिलता है। इडीमा हमें किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? आर्सेनिक, मरकरी, ऑक्सलेट और फिनॉल, इन सब के अंदर भी हमें इडीमा देखने को मिलता है। पैलर किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा? आर्सेनिक, बार्बिट्यूरेट्स, कोकेन और लेड, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें पैलर ऑफ स्किन देखने को मिलता है। अल्सर फॉर्मेशन किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगा? दोनों ही एसिड और अल्कली पॉइजनिंग दोनों के अंदर ही हमें अल्सर फॉर्मेशन देखने को मिलता है। क्रोमेट, फ्लोराइड और आयोडीन, इन सब पॉइजनिंग के अंदर भी हमें अल्सर फॉर्मेशन देखने को मिलता है। अर्टिकेरिया किस पॉइजन के अंदर देखने को मिलेगा? ब्रोमाइड, फिनोबार्बिटोन, सल्फोनामाइड, थायोयूरेसिल और आयोडीन, इन सब पॉइजनिंग के अंदर भी हमें अर्टिकेरिया जैसी कंडीशन देखने को मिलती है। तो दोस्तों मैंने डर्मल मैनिफेस्टेशन खत्म किया मैंने। नेक्स्ट मैं आता हूं आपका ईयर मैनिफेस्टेशन के अंदर। किस पॉइजनिंग के अंदर हमें वर्टाइगो देखने को मिलेगा कि इंसान को चक्कर जैसा कुछ लगेगा? Alcohol, cannabis, carbon monoxide, cyanide, ergot और टोबैको, इन सब के अंदर एर्गोट वर्टिगो फॉर्मेशन देखने को मिलेगा।
कौन सा पॉइजन राइनोरिया कंडीशन देखने, राइनोरिया कंडीशन शो करेगा? आयोडीन और आर्सेनिक। कौन सा पॉइजन डेफनेस कॉज कर सकता है? Methyl alcohol, ergot, quinine, tobacco और स्ट्रेप्टोमाइसिन। ये सारे पॉइजन के अंदर हमें डेफनेस जैसी कंडीशन देखने को मिल सकती है। टिनिटस किस कंडीशन के अंदर देखने को मिल सकती है हमें? अमीनोग्लाइकोसाइड्स के अंदर, फ्यूरोसेमाइड के अंदर, इंडोमेथासिन के अंदर और क्विनिन, इन सब के अंदर हमें टिनिटस जैसी कंडीशन देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों मैंने अभी ईयर मैनिफेस्टेशन खत्म किया। नेक्स्ट आते हैं जो जितनी मैंने कंडीशन बताई उसके अलावा अगर कोई स्पेशल कोई कंडीशन है तो कौन कौन से पॉइजन फीवर कॉज कर सकते हैं? आर्सेनिक, धतूरा, बार्बिचुरेट्स, कोकेन और मेटल फ्यूम्स, ये सब के अंदर फीवर कॉज हो सकता है। Poison acting on enzyme system, कौन कौन से पॉइजन एंजाइम सिस्टम के ऊपर एक्ट करते हैं? जैसे फॉस्फोरस, साइनाइड, ऑर्गेनोफॉस्फेट, मरकरी और लेड। एक्सक्रीशन ऑफ पॉइजन कि कौन कौन से पॉइजन किस किस रूट से एक्सक्रीट होते हैं, जैसे नारकोटिक ड्रग, कोकेन और पैरासीटामोल, ये सब जो है बाइल के थ्रू एक्सक्रीट होते हैं। अल्कोहल सीएसएफ के थ्रू भी एक्सक्रीट कर सकता है, अल्कोहल विट्रस ह्यूमर के, के थ्रू भी एक्सक्रीट कर सकता है, और पेस्टिसाइड जो है फैटी टिश्यू के अंदर डिपॉजिट होके एक्सक्रीट हो सकते हैं। तो दोस्तों यहीं पे मैं पूरा इंट्रोडक्टरी पार्ट में ख़त्म करता हूँ। मैं मैंने काफ़ी सारी टेबल मैंने आपके सामने रखी, मैंने अप्रॉक्स 80 टू 90 टेबल मैंने आपके सामने रखी पूरी तीनों वीडियो मिला के। मैं जैसे हमेशा बोलते आया हूँ कि मैं जो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, मैं ये रिकॉर्डिंग का मेरा मेन उद्देश्य यही है कि सेकेंड ईयर से लेके अगर कोई डीप नॉलेज लेना चाहता है उन सबको किसी भी चीज़ की दिक्कत ना हो। मैंने एक एक टेबुलर फॉर्म के अंदर मैंने आपके सामने चीज़ें रखी हुई हैं ताकि आपको किसी भी चीज़ की दिक्कत ना हो। तो दोस्तों एंड करने से पहले hard work and stay positive, जैसे मैं हमेशा आपको कहते आया हूँ कि जब भी आप पढ़ाई स्टार्ट करें अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी लेके आइए कि yes I can crack it, I can crack NEET PG. हमेशा अपने अंदर ये पॉजिटिव एनर्जी लेके आया करिए और मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है, ये आप जानते ही हैं। तो जैसे मैं आपको हमेशा कहते आया हूँ कि अगर आप 8 से 10 घंटा डेली पढ़ते हैं तो आप करीबन 4 से 5 मंथ के अंदर बड़ी आसानी से पूरा कोर्स ख़त्म करके आप रिवीजन स्टार्ट कर सकते हैं। इस 8 से 10 को भी आप चार से चार पाँच घंटा आप थ्योरी पार्ट कवर करें और बाकी का जो 4-5 घंटा होगा उसमें एमसीक्यू और ग्रैंड टेस्ट दिया करिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो बहुत ही आसानी से आपकी NEET PG क्रैक हो जाएगी और बहुत अच्छे रैंक से आपकी NEET PG क्रैक हो जाएगी।
दोस्तों, एंड करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा जो चैनल है let's crack NEET PG, इसको सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो आपको हमारी नई नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा। इससे आपकी कोई भी वीडियो मिस नहीं होगी। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, हमारी वीडियो को लाइक करा करिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और भी ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए और भी ज़्यादा स्लाइड्स रख के आपको समझ समझाने के लिए। अगर बाई चांस आप हमसे क्वारी नहीं पूछ पाते हैं, जैसे मैं क्वारीज के लिए हमेशा आपको कहता आया हूँ कि मेरी जो स्पेशल क्लासेस चलती हैं वो एकदम लाइव क्लासेस होती हैं। किसी भी चीज़ का अगर आपको डाउट है तो आप वहाँ में से लाइव स्पेशल क्लास में आप मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे लाइक बटन को प्रेस करते हैं तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्लाइड्स रखूँ। अगर आपके कोई डाउट हैं तो आपकी स्लाइड्स के थ्रू ही आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं। दोस्तों, एंड करने से पहले मेरा जो कोड है वो है L I V E D R M. अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर ट्वेंटी फोर मंथ के सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूं तो उसके चार्जेस होते हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज़। लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे L I V E D R M तो ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का, आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। ऐसे अगर मैं बात करूं दोस्तों ट्वेल्व मंथ्स के सब्सक्रिप्शन चार्जेस की, तो ट्वेल्व मंथ के जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस है वो है ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड मेरा कोड अप्लाई करने के बाद। तो दोस्तों ट्वेल्व मंथ्स और ट्वेंटी फोर मंथ्स के बीच में ज़्यादा फर्क नहीं है। अगर मैं बात करूं वन मंथ का जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस थे वो थे फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो दोस्तों सिर्फ थर्टीन मंथ के सब्सक्रिप्शन चार्जेस में आपको फुल दो साल का बेनिफिट मिलता है। तो इसलिए दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बारी आप ये सब्सक्रिप्शन लेके जरूर देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों एंड करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हम सब लोग मेडिकल फील्ड में हैं। अभी देश में कोरोना वायरस जैसा संकट हमारे सामने आ गया है। डॉक्टर होने के नाते हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम ऐसे में देश, देश को सर्व करें। हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम ड्यूटी देते हैं और ड्यूटी के साथ साथ हम अवेयरनेस फैलाते हैं, उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि ऐसे टाइम पे बहुत सारे लोग गलत फहमियाँ फैलाने की कोशिश करते हैं। तो हमारा एक ये भी फ़र्ज़ है कि हम इन ये सारी गलत फहमी हम दूर करें। छोटे-छोटे उपाय जो काफ़ी ज़्यादा वायरल हैं, मैं उन सबको एक बार फिर से मैं दोहरा देता हूँ, जो कि मैं पिछले वीडियो में भी बोलते आया हूँ कि हमेशा मास्क लगा के रखिए, हमेशा हैंड वॉश करा करिए अगर आप बाहर से कहीं आए हैं या कोई आ, कोई ऑब्जेक्ट को आप टच करते हैं जो आपको लगता है कि जो कि सैनिटाइज नहीं है।
हमेशा अगर कफ आता है और जो, जो लो सोशो इकोनॉमिक स्टेट के जो लोग होते हैं उनके अंदर ये आदत डलवाइए कि वो कफ जब भी करें हमेशा ऐसे कफ करें, ताकि ये पार्ट ज़्यादातर हाथों से टच नहीं होता है और जब भी ये कपड़ा धुलेगा तो ये सारी चीज़ें भी साफ़ हो जाएंगी। तो ऐसे में अगर लोग मुंह पे हाथ रख के कफ करते तो ऐसे में जो जितने भी बैक्टीरिया वायरस हैं, जो भी कीटाणु हैं, वो सब हाथ में लग जाएंगे और फिर ये चीज़ें हाथों से स्प्रेड हो सकती हैं। तो इसलिए हमेशा ये कहा जाता है कि जब भी कफ करिए हमेशा ऐसे करके कफ करा करिए। तो दोस्तों हमेशा अच्छी अवेयरनेस फैलाइए, गलत रूमर्स को फैलने से बचाइए, अपने आसपास में जो है ये चीज़ कहिए कि जो है घर पे ही रहें, ज़्यादा सोशल गैदरिंग अभी ना करें। जैसे आप देख, देख रहे होंगे काफ़ी तेज़ी से ये वायरस हमारे देश में फैलता जा रहा है। अभी कुछ टाइम पहले हज़ार से नीचे था, अभी अचानक से जो है 1200-1300 केस पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो एंड करता हूं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मेरे स्पेशल क्लास के अंदर आप मेरे से डाउट पूछ सकते हो, वो एकदम लाइव क्लास होती है, आपके डाउट जो भी होंगे ऑन द स्पॉट मैं क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों यहीं पे मेरा पूरा इंट्रोडक्टरी पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं toxicology के अंदर मैनेजमेंट या फिर ट्रीटमेंट के ऊपर मैं पूरा वीडियो मैं आपके सामने लेके आऊँगा। तब तक के लिए थैंक यू.